हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर AMU में online counseling करना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी कोर्स में हो, BSc की बात करें और भी जो आज से जो स्टार्ट होने वाले जितने भी कोर्सेज का online counseling का उसके बारे में बात करेंगे। आपको सिंपली गूगल पे जाना है, सर्च कर लेना है AMU exam controller। जैसे जब सर्च करेंगे तो इस तरीके का आइकन दिखेगा। इसके बाद आपको इस पर सिंपली ये टॉप पे जो लिंक आ रहा है आपको यहाँ पे नोटिस करेगा, आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे जब क्लिक करेंगे एक न्यू आइकन इस तरीके से ओपन हो जाएगा। सो, इस तरीके का आपको आइकन दिखेगा। यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे तो आ, आपको नोटिस एंड सर्कुलर वाला में एक तो ये counseling का शेड्यूल दिख रहा है, आप यहाँ से जाकर शेड्यूल चेक कर, बस इन शॉर्ट में शेड्यूल खाली बता देते हैं, उसके बाद फिर डायरेक्ट क्या कहाँ से फॉर्म फिल करना उसके बारे में बात कर लेंगे। तो आप यहाँ पे फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस में भी जाकर देख सकते हैं, और या तो मैं बस ये बताना, हालांकि फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस में जाकर हम लोग चेक कर रहे हैं, असल में ये है कि इन्होंने जिस भी डिपार्टमेंट में आप देना चाहते हो उस डिपार्टमेंट का ऑलमोस्ट ज़्यादातर का counseling का शेड्यूल आ चुका है। जैसे अभी देखिए यहाँ पे आपका BSc बिल्कुल टॉप पे दिख रहा है, इसके अलावा BBA, इन सभी कोर्स का आज से स्टार्ट हो रहा है। एम एड हो गया, M S W, M A mass communication, M A economy के सभी, एम ए लैंग्वेज में जितने हैं, ये सभी का आज से counseling स्टार्ट हो रहे हैं। तो अब मैं बस इन शॉर्ट में कहा जाए तो इन सभी के लिए वीडियोज़ है, मगर अगर किसी स्टूडेंट को नहीं समझ में आएगा तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके डिटेल या जानकारी ले सकते हैं। आज से स्टार्ट है 14 से 16 सितंबर के बीच में। चलिए अब हम डायरेक्ट वेबसाइट पे ही आते हैं। जब आप अपने, क्योंकि counseling करना बहुत आसान है, आप चाहे तो मोबाइल से कर सकते हैं और मैं आपको मोबाइल से ही दिखा रहा हूँ। इसके बाद अगर देखा जाए तो एडमिशन वाले सेक्शन में जब आप सर्च करेंगे AMU exam controller तो आपको एडमिशन counseling पोर्टल का दिख रहा है आइकन, आपको इस पर simply online counselling admission portal का आइकन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे जब क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आते ही ये साइनअप का बटन दिख रहा है, आपको साइनअप वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे, क्योंकि पहले आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा अगर आप AMU में counseling करना चाहते हैं तो। सबसे पहले आपको यहाँ पे देखा जाए क्या मांग रहा है, आपसे रोल नंबर मांगा जा रहा है, आपसे एप्लीकेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ और उसका सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अभी हम सबसे पहले रोल नंबर, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ टाइप करते हैं। यहाँ पे अगर नोटिस करेंगे तो मैंने already application roll number, application number, date of birth डाल दिया। अब इसको सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते हैं। इस पर जैसे जब क्लिक, अब इसका ये जो सबमिट वाला बटन दिख रहा है हम इस पर सिंपली क्लिक करते हैं। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे, यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया इस पर, तो इसके जस्ट बाद हल्का सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए क्या कहा जा रहा है, आपको ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर डालना है, एक अगेन अपना पासवर्ड बनाना है, उसी पासवर्ड को फिर से लिखना है और उसके बाद इसके जस्ट नीचे आपको confirm I am not robot पे क्लिक करके रजिस्टर रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करना है। अभी जैसे क्या करना हो, देखिए अभी यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप कर, देखिए मैंने ईमेल आईडी टाइप कर दिया, अभी एक और मोबाइल नंबर भी टाइप कर दिया, लेकिन एक बारी बारी से करना है। सबसे पहले आपको क्लिक है टू वेरीफाई पे क्लिक करना है। इस पर जैसे जब क्लिक करें तो इस तरीके का आइकन आएगा। देखिए यहाँ पे कर आप अपना ओटीपी डालिए और उसके बाद ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे, उसके बाद आपका वेरीफाई हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए मैंने ये कैप्चा मेंशन किया, उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो ये वेरीफाई हो जाएगा। इसका मतलब जो हमारा पहला ये जो मेल था वो हमारा वेरीफाई हो गया। और अब इसके बाद जो हम अपना जो ईमेल क्या मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेज करके इस पर क्लिक करके आपका वेरीफाई होगा। जैसे जैसे मैंने मेल का भी वेरीफाई किया। अभी क्या करते हैं, सिंपली इस पर सबसे पहले क्लिक करते हैं एंड अगेन फिर से देखिए ओटीपी के सेक्शन आ गया, फिर से हमें ओटीपी डालना है मोबाइल नंबर का। सो अब इसके बाद जो है वेरीफाई पे फिर से क्लिक करना है और इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो फाइनली हमारा बोथ यानी कि मेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों वेरीफाई हो। यहाँ पे क्वेरी आते हैं स्टूडेंट का कि क्या हम दूसरा मोबाइल फ़ोन या दूसरा नंबर यूज़ कर सकते हैं, सॉरी दूसरा फ़ोन तो यूज ही कर सकते हैं। मेल आईडी को लेकर आप यूज़ कर सकते हैं, कोई बड़े यहाँ पे उससे रिस्ट्रिक्शन नहीं दिया गया है, बट बेटर ये हो सकता है कि आपने जो फॉर्म फिल करने टाइम डाला उसको लगे, वरना आप अगर नहीं आपके पास एसेसिबिलिटी है तो दूसरा यूज़ कर सकते हैं। अब इसको यहाँ पर अपना पासवर्ड बनाएंगे, अगेन उसी पासवर्ड को फिर से डालेंगे और यहाँ पर चेंज करके अब इसके बाद देखिए मैंने पासवर्ड डाल दिया है। अब इसके बाद I am not robot पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे जैसे जब क्लिक करेंगे इस अभी ये कैप्चा वेरीफाई करेंगे और रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे जब क्लिक करेंगे तो देखिए फाइनली लिख कर आ गया account for this combination roll number, form number, date of birth is already claim by someone. If you are already owner of this combination contact to technical support. इसका मतलब ये है, देखिए वैसे स्टूडेंट्स जिसका जो जिनका दो सब्जेक्ट में नाम आ गया है या दो कोर्स में नाम आ गया है और अगर उनका एक बार counseling कर चुके हैं और दोबारा अगर वो कर रहे हैं किसी और सब्जेक्ट के लिए तो उनको इस तरीके से शो करेगा। लेकिन जो स्टूडेंट्स पहली बार कर रहे हैं उनको इस तरीके से नहीं बोल बल्कि आएगा कि भाई आपका अकाउंट सक्सेसफुल हो गया। फ़र्क समझिए, कोई स्टूडेंट्स ऐसा है जिसका दो कोर्स में नाम आया है, सपोज करें बीएससी में भी नाम आ गया और बाकी कोर्स में भी नाम आ गया, तो वो तो दोनों का काउंसिल करना चाहेंगे ना, इस वजह से ये डिटेल आया। लेकिन अगर वही आप आप हैं नए स्टूडेंट्स हैं, या मान लीजिए आप मास्टर के कोर्सेज में अप्लाई कर रहे हैं या और भी किसी कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं, तो उस केसेस में ये होगा कि आप जो आपका इस तरीके से आइकन नहीं है बल्कि डायरेक्ट क्लिक कराएगा आपका आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुल हो गया। दूसरा मैं फिर से कह रहा हूँ कि अभी तो मैंने बीएससी का एक इंसर्ट में दिखा रहा है, मैं बीएससी का दिखा रहा हूँ, लेकिन बाकी कोर्स का ऐसा ही होगा, कोई मतलब कोई अलग नहीं है। मैं आगे चीज़ें बस वीडियो देखते जाइए, आगे चीज़ें समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे ओके वाले बटन पर क्लिक करते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे आप देखिएगा, नोटिस क्या करने वाली बात है, अभी मैंने क्या दिखाया कि एक स्टूडेंट जिन्होंने इससे पहले किसी और कोर्स में किए होंगे तो उनका कोर्स भी दिख रहा है, और अगेन दो कोर्स में किए तो इनका एक सबमिशन पेंडिंग। अब एक बात और यहाँ पे ऐड कर दे, जैसे अभी तो मैंने फॉर्मेलिटीज़ दिखाया कि कैसे कैसे करना है, अकाउंट सक्सेसफुल हो रहा है, लेकिन ये कि जिस स्टूडेंट्स का दो कोर्स में करना होगा उनको ज़रूरी नहीं है कि हाँ दोबारा फिर से रजिस्ट्रेशन करें। हमने हालांकि गलती किया था, मतलब ये गलती नहीं किया बल्कि वो तो आप भी कर आप भी करेंगे तो यही कहेगा, यही कहेगा, जैसे मुझे अभी स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिखाया कि ये कह रहा है कि भाई आपका ऑलरेडी सिक्स डिजिट है, तो आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट लॉगिन करना है। इसका मतलब ये कि जो स्टूडेंट्स एक बार रजिस्ट्रेशन कर लिया और मल्टीपल कोर्स में वो करना चाहते हैं तो उनको दोबारा फिर से लॉगिन करने की जरूरत नहीं, वो डायरेक्ट उस डेट के हिसाब से वो लॉगिन करेंगे, उसके बाद वो counseling करेंगे। अब फिलहाल ये कि counseling कैसे होगा, देखिए ये तो एक तो डायरेक्ट आप प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करिए, पहला हम इसी पर ही क्लिक कर, इस पे जैसे जब क्लिक करेंगे देख रहा है ये कह रहा है कि kindly verify your choice and submit for the further proceeding, और इसके बाद ये सारे डिटेल है, ये सारे कोर्सेस हैं यहाँ पे ये शो करें। लेकिन अभी मुझे ये सब नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? अभी सबसे पहले मैंने डॉक्यूमेंट्स ही नहीं अपलोड किया है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो आइकन आपको दिख रहा है थ्री लाइन का, आपको इस पर सिंपली क्लिक एंड इसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है अपलोड का आइकन, आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो देखिए, हालांकि अब ये मैं यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ, हमने ऑलरेडी इससे पहले counseling किया है, इसलिए हमारा डायरेक्ट यहाँ पे photo, signature, high school marksheet, twelfth की मार्कशीट शो कर रहा है। इसके साथ ही हमने स्पेशल कैटेगरी भी लगाया, अब शो कर रहा है। अब सवाल हो कि भाई हम कैसे करें, क्योंकि आपने तो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कैसे होगा। देखिए अब मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे जो स्टूडेंट्स बैचलर कोर्स में एडमिशन के लिए आप online counseling कर रहे हैं, चाहे वो बीएससी हो, BBA हो और भी जितने बैचलर कोर्स में, उसमें जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है वो मैं बताना चाह रहा हूँ। सबसे पहला जो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स, आपका फोटो लगेंगे, सिग्नेचर लगेगा और हाई स्कूल यानी टेंथ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की मार्कशीट ये लगेंगे। और बाकी अगर आपने स्पेशल कैटेगरी डाला है तो स्पेशल कैटेगरी का सर्टिफिकेट भी लगेंगे। ये पाँच डॉक्यूमेंट्स हो गया। बट वही अगर कोई स्टूडेंट्स मास्टर्स के लिए नहीं, ग्रेजुएशन में सॉरी मास्टर्स में एडमिशन लेना चाहते तो उनका क्या क्या लगेगा, उनका जो है देखा जाए तो आपका फोटोज़ लगेंगे, सिग्नेचर, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और ग्रेजुएशन की फाइनल ईयर के मार्कशीट लगेंगे। और उसके बाद आपको कैटेगरी आपने डाला है तो अपलोड करें, अदरवाइज रहने दें। अब जब ये सारा कर लेंगे, अपलोड कर लेंगे, जैसे कैसे करेंगे वो मैं आपको, आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है, यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस पर फोटो अगर आप लगा रहे हैं तो फोटो सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपने आ, मतलब फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे, इसके बाद आप चूज़ फाइल पे चले जाएंगे। एक सेकेंड, अब ये चूज़ फाइल पे जाने के बाद आप यहाँ से पहले फाइल अपना सेलेक्ट करेंगे, जो भी रिसेंट में अगर आपके मोबाइल में जहाँ पे भी आपने रखा है वहाँ चले जाएँ। और वहाँ जाने के बाद देखिए मैं अपना रिसेंट में लाकर उसको डाउनलोड किए हुए हूँ, तो इसी हिसाब से मैं अपना अपलोड कर दूँ। सो इस वीडियो में अगेन जो है अभी मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे कि आ, मतलब फ़ोटो या डॉक्यूमेंट्स किस तरीके से अपलोड करेंगे। देखिए डॉक्यूमेंट्स की अगर बात करें, उन्होंने कंडीशन दे रखा है यही कि चाहे तो आप JPG, PNG, GIF, PDF, but मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जो पेजेज वाला सीन होगा वहाँ पीडीएफ अपलोड करिए, ज़्यादा बेटर रहेंगे, उसमें क्वालिटी बिल्कुल वैसे ही रहता है। खैर अभी हम बात करते हैं कि अगर अपलोड करना हो डॉक्यूमेंट्स तो कैसे करेंगे। आपको सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे हैं वट आप उसी हिसाब से वो सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे फोटो अगर अपलोड कर रहे हैं तो यहाँ पर फोटो सेलेक्ट कर लीजिए। इसके जस्ट बाद जैसे जब इसको सेलेक्ट करेंगे तो फिर यहाँ से आपको चूज़ फाइल पर कहा जाएगा, मतलब वो जो आप कहाँ वो फोटो आपका वो, क्योंकि जिसकी अगर मोबाइल से कर रहे हैं तो मोबाइल पे ही ऐसे क्लिक करिए। इसके बाद मैंने फाइल पे क्लिक किया और आपका रिसेंट में होगा, आप रिसेंट में जाकर चेक करेंगे। रिसेंट में अगर आपने कुछ किया होगा, जैसे यहाँ पे देख देख सकते हैं ये रहा इमेज का जेपीजी। अब हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अपलोड का बटन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे देखिए अभी अपलोड हो रहा है और अब लिख कर आएगा अपलोड सक्सेसफुली। अब इसके बाद हम ओके वाले बटन पर क्लिक कर देंगे तो इस तरीके से बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए अभी फोटो अपलोड हो चुका है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे जिस तरीके से, जैसे अगर मैं बताना चाह रहा हूँ, हालांकि मैंने कुछ चीज़ें पहले से अपलोड कर दिया, जैसे फोटो हो गया, सिग्नेचर अपलोड करेंगे तो वन वन करके लिखा रहा है, इसका मतलब अपलोड हो चुका है। इस तरीके से अगर स्पेशल कैटेगरी भी अपलोड किया, मतलब जहाँ जहाँ आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे वहाँ वहाँ शो कर रहा होगा। अब इस तरीके से जैसे ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट्स हैं तो ये ग्रेजुएशन में जो भी मार्कशीट है, जैसे इन्होंने तो यही कहा है AMU ने कि जो भी आपके पास मार्कशीट है फर्स्ट सेकंड जितने भी सेमेस्टर मार्कशीट है सब अपलोड कर दीजिए। बट अब एक कन्फ्यूजन हो गया सर साइज को लेकर, मेरे ख्याल से साइज जरूर इन्होंने टू एम बी का है, लेकिन आप उससे ज़्यादा भी साइज का भी अपलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये चीज़ें हैं। अब इसके बाद सपोज करें कि आपने सारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिया है। अब जैसे और बाकी डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करें, जैसे मान लीजिए अगर हाई स्कूल का अपलोड करना हो तो हाई सॉरी हाई स्कूल का अपलोड करना हो तो आपको क्या करना हो, यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और इस पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हाई स्कूल के मार्कशीट सेलेक्ट कर लेंगे। और इस पर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ नाम लिखना होगा कि वो जो मार्कशीट है क्या है, मार्कशीट का नामकरण कर देंगे। उस पर चूज़ फाइल पे जाएंगे और फाइल पे जाने के बाद इस तरीके से इसका जो मार्कशीट अपलोड कर पाएंगे। अब इसके बाद आगे क्या करना होगा, आगे जिस बात जो है आपको नेक्स्ट वाले बटन पे, मतलब जब सारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे तो उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो अगेन आपको ये दिखेगा सबमिशन पेंडिंग और प्रोसीड का आइकन दिख रहा है। इसके बाद मुझे फिर से इस पर जाना है क्योंकि अभी मैंने काउंसलिंग ढंग से किया नहीं है, अभी मैंने सिर्फ क्या किया, डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया और रजिस्ट्रेशन ही किया है, तो अभी और भी फॉर्मेलिटीज जो पूरा करना है। अब इसके बाद मैं क्या करता हूँ, प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर, जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से आइकन आ रहा है, कह रहा है kindly verify your choice and submit for the further proceeding. अब देखिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जब इनिशियली हमने लॉगिन किए थे और नेक्स्ट पे क्लिक किया तो इस तरीके का आइकन आया। क्यों आया था? क्योंकि जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी डॉक्यूमेंट्स डाल देंगे उनका इस तरीके से आएगा, और जो स्टूडेंट्स डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करेंगे, मैं फिर से कर रहा हूँ, आप लॉगिन करिए। लॉगिन करने के बाद जस्ट डायरेक्ट आपको ये मतलब जो भी स्टूडेंट्स लॉगिन करेंगे AMU के वेबसाइट पे। लॉगिन करने के बाद जो पहली बार लॉगिन करें उस जस्ट बाद आप यहाँ जाइए। यहाँ जाने के बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करिए, मतलब ये सारा अपलोड वाले सेक्शन में जाकर सारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए, अपलोड करने का प्रोसीजर बता दिए। अब इसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे, एक बार नहीं दोबारा कर लीजिएगा। और उसके बाद इसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड वाला बटन दिख रहा है आपको, क्योंकि अभी सबमिशन पेंडिंग में है तो इस पर क्लिक करिए। प्रोसीड वाले प्रोसीड वाले पे क्लिक करेंगे तो फिर से इस तरीके से आएगा जो मैंने आपको समझा दिया। अब इसके बाद यहाँ पे करना क्या होगा, यहाँ पे करना ही होगा कि देखिए अब जैसे बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं, मैं फिर से कह रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं जहाँ पे आ, मतलब ब्रांच टाइप का कोई सीन नहीं है। जैसे मान लीजिए कोई अगर एम ए इंग्लिश में करना चाहते हैं सपोज करें, तो उनका सिर्फ इंग्लिश शो करेगा। इस तरीके से उर्दू में जो करेंगे, बाकी कोर्स में या पॉलिटिकल में करेंगे या हिस्ट्री में करेंगे या जो भी उनका हो, क्योंकि अगर आपका मल्टीपल कोर्स है, इसे मतलब मल्टीपल कोर्स का एक एग्जाम हुआ है तो इस तरीके से ब्रांच भी मैक्स मल्टीपल दिखेगा। लेकिन अगर मान लीजिए एक ही एग्जाम हुआ है उस सब्जेक्ट में, तो ऐसे में जो है एक ही मतलब उसके बाद क्या करना, ये आइकन नहीं आएगा, ये आइकन नहीं आएगा आपका। उसके बाद डायरेक्ट जो है आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आ, इस पर टिक करना होगा और टिक करने के बाद आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा। ऐसे करना होता है। तो फिलहाल अभी हम थोड़ा मेरा चॉइस फिलिंग है, जैसे BSc वाले स्टूडेंट्स है, मैं आपको इन शॉर्ट में बता दूंगा। अभी फिलहाल हम चॉइस सब्जेक्ट चूज़ कर लेते हैं। देखिए सब्जेक्ट चूज़ करने का जो पहला क्राइटेरिया है, मतलब प्रोसीजर है, बड़ा सिंपल है, बहुत आसान है। आप क्या करेंगे, जैसे देखिए ऐड और रिमूव का बटन लिख रहा है, हम क्या करते हैं, देखो पहले क्या करना है। जैसे मान लीजिए अगर आपको केमिस्ट्री जो है फर्स्ट चॉइस पे चाहिए, क्योंकि ये ये जो है मतलब ये जो है ऑफर, मतलब ये ये आपको AMU ने आपको ऑफर्ड किया है, बट आपको हो सकता है ये चॉइस ढंग से, मतलब आप अगर अगर आप चाहते हैं कि नहीं पहला चॉइस हमारा बायो केमिस्ट्री ही रहे तो रहने दीजिए, फिर कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपको लगता नहीं ये जो चॉइस है मेरे लिए कंफर्टेबल नहीं है, हम और बेहतर चॉइस चाहिए क्योंकि हमारा रैंक सही है, तो ऐसे केस में आप क्या कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए अगर हमें फर्स्ट चॉइस पे केमिस्ट्री रखना हो तो हम क्या करेंगे, केमिस्ट्री पर टिक करेंगे। देखिए टिक किया, कलर चेंज हो गया हल्का सा। अब इसके बाद इसके बाद कुछ नहीं करना आपको, स्क्रॉल कर हल्का सा एबव जाना है और ये ऐड वाला जो बटन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है। देखिए मैंने क्लिक किया, अब देखिए यहाँ पे BSc केमिस्ट्री आ गया ना, अभी तो कुछ देर पहले खाली था। इस तरीके से अगेन अगर मान लीजिए मुझे कोई और सब्जेक्ट चूज़ कर, जैसे मान लीजिए BSc फिजिक्स करना हो तो हम क्या करेंगे, BSc फिजिक्स पे टिक कर देंगे। टिक कर लेने के बाद आपको फिर से यहाँ पे ऐड का बटन दिख रहा है, आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है, यहाँ पे ऐड हो गया। अब एक सवाल और है, सपोज करें कि भाई आपने जो सीरियल नंबर डाला है यहाँ पे, यहाँ पे किसी सब्जेक्ट को आगे पीछे करना है तो क्या करना होगा, या तो एकदम से पूरा हटा दीजिए, जैसे आगे पीछे एक सीरियल आप क्या करना है, जैसे मान लीजिए आप चाहते हैं कि केमिस्ट्री जो है इसको ही सेकंड नंबर पर रखे और फिजिक्स को फर्स्ट पर रखे, तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको इस पर टिक करना होगा और टिक करने के बाद मतलब टिक किए और टिक करने के बाद आपको यहाँ पे रिमूव का बटन दिख रहा है, रिमूव पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ से हट गया। तो ये चीज़ है, मतलब प्रोसीजर मैंने बताया। जिस इस तरीके से और भी सब्जेक्ट मान लेकर मैथमेटिक्स ही चाहते हैं तो मैथमेटिक्स पे टिक करिए और उसके बाद ऐड वाले बटन पे टिक कर दीजिए। बस अब यहाँ पे कोई भी मेरे ख्याल से स्टूडेंट कन्फ्यूजन मत हो, मतलब जिनका एक सब्जेक्ट है उनको इस तरीके से आइकन नहीं आएगा। अब ये कि ये BSc के स्टूडेंट इसलिए इनका आया था। अब हम फाइनली इसका प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। सो, यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ, जैसे यहाँ पे मैंने कंफर्मली ये जितना जितना भी लिस्ट है इन सभी को इधर शिफ्ट कर क्यों कर दिया, क्योंकि ये हमारे चॉइस है। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने चॉइस डाला है। चॉइस कैसे फिलिंग करना है मैंने आपको बता दिया। अब इसके बाद कुछ नहीं करना। यहाँ पे अभी एक बात कह रहा है, if admitted to lower choice notice you would consider upgradation, मतलब सॉरी अगर आपको लोअर चॉइस मिल जाता बाई डिफॉल्ट, आपको ऐसा हो कि मान लीजिए ये चॉइस आपने डाला है और अगर आपको स्टैटिक्स मिल जाता है, आप चाहते हैं नहीं हमें भाई फर्स्ट चॉइस मिले या सेकंड चॉइस मिले या थर्ड मैथमेटिक्स मिले, मतलब चाहने से तो नहीं होता है, लेकिन ये कि आप अपने इसलिए डाल देंगे ताकि आपका मेरिट जब बनेगा, या मेरिट, क्योंकि सिलेक्शन मेरिट बेस पे ही हो रहा है, तो मेरिट बेस के हिसाब से आपको सब्जेक्ट अच्छे सब्जेक्ट मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको यस के पे टिक करना है, इसके जस्ट बाद इस पर जरूर टिक करना है। यहाँ पे फ़र्क क्या होगा, अब जैसे कोई स्टूडेंट्स मास्टर के कोर्स में ONLINE COUNSELING कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करना है समझ में आ गया, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद क्या करना है ये भी समझ में आ गया। अब इसके बाद जब डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आगे जाएंगे तो इस तरीके से ये आइकन नहीं आएगा आपका और ना ही ये वाला आइकन आएगा। जिन स्टूडेंट्स का मल्टीपल सब्जेक्ट का ऑप्शन है जिस है उनका आइकन आएगा, जिनका नहीं है ये दो आइकन आपका नहीं आएगा, ये और अपग्रेडेशन वाला, क्योंकि आपका दो सब्जेक्ट है नहीं, अगर दो सब्जेक्ट तब ना आता है। इस तरीके से चाहे वो BBA में हो या जिस किसी भी कोर्स में हो, अगर आपका मल्टीपल कोर्स है देन आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। अब उसको जब नहीं आएगा तो बस कुछ मतलब सभी स्टूडेंट का ये जरूर आएगा और इस पर टिक करना होगा। और इस पर टिक करने के बाद देखिए अब ये ब्लू कर्सर आ रहा है, आपको सबमिट वाले यहाँ पे बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए क्या कर रहा है, are you sure to submit your document and preferences, once submitted you will not be able to modify your details. Okay, यहाँ पे ओके करिए। या अगर आपको लगता है कि जो हमारा डिटेल है वो गलत है तो आप उसको क्रॉस चेक करके फिर से आप कैंसिल पे जाके फिर से चेक कर लेंगे, या आप डायरेक्ट ओके करके आप फाइनल सबमिट, मतलब ये ओके करेंगे तो फाइनल सबमिट हो जाएगा। और अगर आप कैंसिल करते हैं तो आप फिर से जाके देखिए कि हाँ भाई कहाँ पे क्या गलती है, ये है अपने से, मतलब ये वो तो नहीं बोलेगा। अब इसके बाद आपको सिंपली ओके वाले बटन पर हम यहाँ पे सबमिट, क्योंकि हमने सारे डिटेल सही डाला है तो हम ओके वाले बटन पर क्लिक करते हैं। आप अच्छे से यहाँ से नोटिस करिएगा, देखिए क्या आया। अभी हमने BSc ऑनर्स में दिया था, देखिए यहाँ पे सबमिटेड का बटन आ गया, यहाँ भी सबमिटेड का आ गया। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो मॉडिफाई का बटन आ रहा है। अब इसका हमें कुछ नहीं करना है, मॉडिफाई का भी आएगा जब तक काउंसिल का डेट है, जैसे 16 तक अभी है ना, तो 16 तक ये मॉडिफाई लिख कर आएगा। 16 के बाद जो है ये मॉडिफाई बटन हटेगा और इसके बाद फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। तो यहाँ पे फाइनली हम, अ, BSc स्टूडेंट्स का जो है काउंसलिंग कर दिए हैं। इस तरीके से मैं ऐसा नहीं कि सिर्फ BSc का ही किया है, जितने भी कोर्स का स्टूडेंट्स दे रहे हैं सभी का प्रोसीजर यही है। बस फ़र्क यह है कि जिसका ब्रांच चूज़ करने हो करने को होगा, मतलब ब्रांच का मतलब ये कि जिस मान लीजिए कोई ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने लैंग्वेज में मल्टीपल कोर्स में अप्लाई किया है और अगर मल्टीपल कोर्स का लैंग्वेज का ऑप्शन आ रहा है तो ऐसे केस में आपको चूज़ करना पड़ेगा, फिर वो चूज़ करने का ऑप्शन है, वरना नहीं आएगा। अभी जैसे, अ, मतलब जिनका BCom में था तो उनको इस तरीके से कुछ नहीं आया था, उनको सिर्फ बीके में, BCom में फॉर्म अप्लाई किए, डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए, डायरेक्ट जो भी फाइनल सबमिट का बटन दिखा है सबमिट किया, उसके बाद हो गया। तो मैं फिर से करूँ, जिस भी स्टूडेंट को काउंसलिंग में दिक्कत होगा मुझे मैसेज कर लेंगे इंस्टाग्राम पे। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you.